आज का मेरा विषय है शरीर की अभिलाषा, आँखों की अभिलाषा और जीविका का घमंड। ये सब बातें परमेश्वर की ओर से नहीं है, परंतु संसार की ओर से है। वचन के प्रचार करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं अपनी ओर से कुछ नहीं कहूँगा और ना अपनी ओर से कुछ बोलूँगा, परंतु जो बाइबल सिखाती है, जो परमेश्वर का वचन हमें कहता है, मैं उन्हीं बातों को आपको बताऊँगा। शायद कुछ बातें आपको अच्छी ना लगे, परंतु परमेश्वर का वचन सत्य है। हम सत्य को समझने की कोशिश करें। जब तक हम सत्य को नहीं जानेंगे, हम तमाम गुनाहों से या फिर तमाम रीति रिवाज से, तमाम नैतिक गतिविधि से हम आज़ाद नहीं होंगे। इसलिए हमें परमेश्वर के सत्य को जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम पहला यूहन्ना दो अध्याय पंद्रह, सोलह और सत्रह तक पढ़ेंगे। और यहाँ पर लिखा है, तुम न तो संसार से और न संसार में की वस्तुओं से प्रेम रखो। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि तुम न तो संसार से न संसार में की वस्तुओं से प्रेम करो। कई बार ऐसा होता है कि हम मसीही बन जाते हैं, हम विश्वासी बन जाते हैं, हम प्रभु यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार कर लेते हैं या फिर हम प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, परंतु हम परमेश्वर को उतना महत्व नहीं देते, प्रभु यीशु मसीह को उतना महत्व नहीं देते जितना कि हम संसार को महत्व देते हैं। और परमेश्वर का वचन कहता है कि तुम संसार से प्रेम न करो। याकूब चार अध्याय चार पद में लिखा है, हे व्यभिचारिणियों, क्या तुम नहीं जानती संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है। अतः जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वह अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। तो परमेश्वर ने हमें अपने प्रिय पुत्र प्रभु यीशु मसीह के द्वारा स्वर्ग में जाने के लिए चुन लिया है। हम जब यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार कर लेते हैं तो हम सांसारिक राज्य में नहीं रहते, परंतु हम स्वर्गीय राज्य में शामिल हो जाते हैं। बेशक हम इस पृथ्वी पर हैं, बेशक हम इस संसार में हैं, परंतु हमारा जीवन संसार का नहीं है। प्रभु यीशु मसीह ने अपने लहू के द्वारा, अपने पवित्र नाम के द्वारा हमें खरीद लिया है। इसलिए हम स्वर्ग राज्य में जब रहते हैं तो संसार से उतना प्रेम ना करें, परंतु हम स्वर्गीय राज्य से प्रेम करें, प्रभु यीशु से प्रेम करें, परमेश्वर से प्रेम करें।
और ना संसार में की वस्तुओं से प्रेम रखो। परमेश्वर का वचन ये भी कहता है कि संसार में जितने भी आज जो चीज़ें दिखती है, हम इनसे इतना अधिक प्रेम ना करें। कई बार इंसान क्या होता है कि धन दौलत के आवेश में आकर अपने परमेश्वर को भूल जाते हैं, अपने प्रभु यीशु को छोड़ देते हैं, सर्वशक्तिमान यहोवा को छोड़ देते हैं। तो बाइबल कह रही है, परमेश्वर का वचन कह रहा है कि तुम संसार की वस्तुओं से प्रेम न रखो। यदि कोई संसार से प्रेम रखता है तो उसमें पिता का प्रेम नहीं है। हम मसीही कहलाकर, विश्वासी कहलाकर हम संसार से प्रेम करते हैं। संसार के तमाम जो रीति रिवाज हैं जो हमें प्रभु यीशु के मार्ग पर चलने से रोकते हैं, हम उनसे प्रेम करते हैं। तो बाइबल कह रही है कि हमारे हृदय में परमेश्वर के प्रति सच्चा प्रेम नहीं है। फिर हम जब आगे पढ़ते हैं सोलह पद में <clears throat> तो यहाँ पर लिखा है, क्योंकि जो कुछ संसार में है, अर्थात शरीर की अभिलाषा और आँखों की अभिलाषा और जीविका का घमंड, वह पिता की ओर से नहीं परंतु संसार ही की ओर से है। तो यहाँ पर वचन कह रहा है कि जो कुछ संसार में है, जो कुछ इस पृथ्वी पर है, तो पहले में लिखा है शरीर की अभिलाषा। तो शरीर की अभिलाषा क्या है? तो कई लोग कहते हैं कि मैं बहुत खूबसूरत दिखूं, ये शरीर की अभिलाषा है। कुछ लोग का सोचना ये भी है, कुछ लोग ऐसा भी सोचते हैं कि मैं बॉडी बिल्डर दिखूं, मैं बहुत पहलवान बन जाऊं, ये भी शरीर की अभिलाषा है। देखिए, खूबसूरत दिखना कोई गलत नहीं है, पहलवान बनना कोई गलत नहीं है, बॉडी बिल्डर बनना कोई गलत नहीं है, लेकिन इस पर मन लगाना गलत है। ये शारीरिक अभिलाषा है। या मैं हीरो बन जाऊं या फिर मैं हीरोइन बन जाऊं, ये सब शारीरिक अभिलाषा है। हमें शारीरिक अभिलाषा के पीछे नहीं दौड़ना है। कई लोग शारीरिक अभिलाषा के आवेश में आकर अपने पत्नी को छोड़ देते हैं। कई लोग ये कहते हैं कि मेरी पत्नी खूबसूरत नहीं है, तो ऐसे पुरुष शारीरिक अभिलाषा में आकर अपने पत्नी को तलाक दे देते हैं या फिर अपनी पत्नी को सताते हैं, मारते हैं, पीटते हैं और गैर स्त्रियों से या फिर गैर लड़की से फिर से शादी करते हैं शारीरिक अभिलाषा के आवेश में आकर। कई स्त्रियां ऐसे भी होती है जो शारीरिक अभिलाषा में आकर अपने पति को छोड़कर दूसरे पुरुषों से प्रेम करती है। कहते हैं कि मेरा पति सुंदर नहीं है, स्मार्ट नहीं है, हीरो जैसा नहीं है। तो ये शारीरिक अभिलाषा है और शारीरिक अभिलाषा के पीछे जो चलते हैं उनके अंदर परमेश्वर का प्रेम नहीं है, उनके हृदय में परमेश्वर का प्रेम नहीं है। ये सारी बातें परमेश्वर की ओर से कदापि नहीं हो सकती और ना परमेश्वर के लोग ऐसे काम करते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ लोग अपने पत्नी या फिर कुछ स्त्रियाँ अपने पति को छोड़कर गैर पुरुषों की तरफ और पुरुष गैर स्त्रियों की तरफ सुंदर सुंदरता को देखकर आकर्षित होते हैं। ये भी शारीरिक अभिलाषा है। तो ये सारी बातें परमेश्वर की ओर से नहीं है। परमेश्वर का वचन कहता है रोमियो आठ अध्याय तेरह पद में, क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो मरोगे, यदि आत्मा से देह की क्रियाओं को मारोगे तो जीवित रहोगे। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कह रहा है, यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो जरूर मरोगे। अब हमें ये फैसला करना है कि हमें शरीर के अनुसार दिन काटना है कि परमेश्वर के दिए हुए आत्मा के अनुसार दिन काटना है। बाइबल में रोमियो आठ अध्याय पाँच पद में भी लिखा है, क्योंकि शारीरिक व्यक्ति शरीर की बातों पर मन लगाते हैं, परंतु आध्यात्मिक व्यक्ति आत्मा की बातों पर मन लगाते हैं। शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है, परंतु आत्मा पर मन लगाना जीवन और शांति है। शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है, क्योंकि न तो परमेश्वर की व्यवस्था के अधीन है और ना हो सकता है। यहाँ पर परमेश्वर का वचन साफ-साफ कह रहा है कि शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है। तो आज जितने भी मसीही लोग या फिर विश्वासी लोग शरीर पर मन लगा रहे हैं, आत्मिक बातों की तरफ मन नहीं लगा रहे, परमेश्वर के पवित्र आत्मा क्या कह रहा है इस बारे में नहीं सोच रहे हैं, परंतु शरीर के ख्वाहिशों के पीछे, शरीर के अभिलाषाओं के पीछे आज जितने भी मसीह भाई बहन हैं, जितने भी विश्वासी हैं और शरीर के अभिलाषा के पीछे भाग रहे हैं, तो ये बातें परमेश्वर की ओर से नहीं है। शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है। और जो शारीरिक दशा में हैं वे परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते। परमेश्वर का वचन साफ-साफ कह रहा है कि जितने भी लोग आज शरीर के अनुसार जीवन जी रहे हैं उनसे परमेश्वर कदापि खुश नहीं है, चाहे वो कोई क्यों न हो, चाहे वो पास्टर हो या फिर विश्वासी हो या फिर मसीही हो, कोई भी यदि परमेश्वर को जानने के बाद भी शरीर के अनुसार दिन काट रहा है, शरीर की अभिलाषाओं के पीछे भाग रहा है, तो उनसे परमेश्वर बिल्कुल खुश नहीं है, बिल्कुल भी प्रसन्न नहीं है। और लिखा भी है, क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है। यदि हम शरीर पर मन लगाते हैं, परमेश्वर की आत्मा की बातों पर मन, मन नहीं लगाते, परमेश्वर की बातों पर मन नहीं लगाते, अपने शरीर पर मन लगाते हैं, शरीर की अभिलाषाओं को पूरा करने के पीछे हम दौड़ रहे हैं, तो हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर को अपना दुश्मन बना रहे हैं। हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर से शत्रुता कर रहे हैं। हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर से दुश्मनी कर रहे हैं। इसलिए जितने भी लोग आज शरीर के अनुसार जीवन बिताते हैं, वे परमेश्वर की इच्छा के अनुसार नहीं हैं। दूसरा हम देखेंगे आँखों की अभिलाषा। तो आँखों की अभिलाषा क्या है? अब कई लोग ये कहते हैं, उसके पास तो कार है तो मेरे पास भी कार होना चाहिए, उसके पास तो बंगला है तो मेरे पास भी बंगला होना चाहिए, उसके पास तो अच्छा बिल्डिंग है तो मेरे पास भी बिल्डिंग होना चाहिए, वो बहुत खूबसूरत दिख रहा है, वो बहुत खूबसूरत दिख रही है। तो दूसरों के खूबसूरती पर मोहित हो जाना, दूसरों की खूबसूरती को देखकर उन पर आकर्षित हो जाना, ये शरीर की अभिलाषा है। कई लोग का यह सोचना है कि अरे भाई, उसने तो सोने के गहने पहने हैं, चांदी के गहने पहने हैं, तो मेरे पास भी सोने चांदी के गहने होने चाहिए। तो ये आँखों की अभिलाषा है। जो बातें आँख देखती है और उसे पाने की कोशिश करती है, चाहे वो दूसरे का शरीर हो या फिर दूसरे की दौलत हो या फिर दूसरे का धन हो, तो ये आँखों की अभिलाषा है। और आँखों की अभिलाषा पर चलने वाले लोग कदापि भी परमेश्वर के योग्य नहीं हो सकते और न ही ये बातें परमेश्वर की ओर से हो सकती है। तो जितने भी लोग अपनी आँखों से देखकर अपने मन में अभिलाषा करते हैं, वे लोग परमेश्वर की दृष्टि में गलत करते हैं, अर्थात आँखों की अभिलाषा परमेश्वर की ओर से नहीं है। मत्ती रचित सुसमाचार छह अध्याय बाईस और तेईस पद में लिखा है, शरीर का दिया तो आँख है, इसलिए यदि तेरी आँख निर्मल हो तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला होगा, परंतु यदि तेरी आँख बुरी हो तो तेरा सारा शरीर भी अंधियारा होगा। इस कारण वह उजियाला जो तुझ में है, यदि अंधकार हो तो वह अंधकार कैसा बड़ा होगा। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कह रहा है कि शरीर का दिया हमारी आँख है, और यदि हमारे आँख में पाप बसा हुआ है तो हमारा पूरा शरीर पापमय है। इसलिए हम अपनी आँखों को निर्मल करें परमेश्वर के वचन के द्वारा, परमेश्वर के पवित्र कलाम के द्वारा।
और जब हम परमेश्वर के वचन को अपनी आंखों में बसाएंगे, अपने हृदय में बसाएंगे, अपनी मन की आंखों में बसाएंगे, तब भजन संहिता में लिखा है, परमेश्वर की आज्ञा निर्मल है, वह आंखों में ज्योति ले आती है। परंतु हम परमेश्वर के वचन को अपने आँख में नहीं बसाए हैं, हम आँखों से देखकर पाप कर रहे हैं। तो जितने भी लोग आज आँखों से दूसरे को देखकर गलत विचार करते हैं, गलत सोच विचार अपने मन में लाते हैं या फिर किसी को पाने की लालसा करते हैं, वे कदापि भी परमेश्वर की ओर से नहीं हैं। इसलिए हम परमेश्वर के वचन को समझें कि परमेश्वर का वचन हमें क्या कह रहा है। परमेश्वर का वचन हमसे बातचीत करता है। हम इन बातों को समझें, ये वचन परमेश्वर की ओर से है और परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हमारे जीवन को बदलता है। इसलिए तो राजा दाऊद कहता है, मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद्ध पाप न करूं। तो जितने भी लोग आज आंखों की अभिलाषा के पीछे भाग रहे हैं, वे भी परमेश्वर की ओर से नहीं हैं। अब हम तीसरा देखेंगे, जीविका का घमंड। <clears throat> तो जीविका का घमंड क्या है? कई लोग ऐसा सोचते हैं कि मेरे पास तो कार है, मैं कार में ड्यूटी जाता हूँ। कार होना कोई गलत नहीं है, परंतु कार पर घमंड करना गलत है। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि मेरे पास तो बड़ा बंगला है, मेरे पास बड़ा रुतबा है। तो रुतबा होना कोई गलत नहीं है, बड़ा घर होना, बड़ा बंगला होना कोई गलत नहीं है, परंतु इस पर घमंड करना ये गलत है। जीविका का घमंड और क्या है? कई लोग ऐसा कहते हैं कि मैं बहुत पैसे कमाता हूँ, मेरे पास बहुत पैसे हैं, मेरा पेमेंट बहुत ज़्यादा है, मेरा सैलरी पचास हज़ार है, एक लाख है, मैं बहुत ज़्यादा पैसे कमाता हूँ। तो ये जीविका का घमंड है। और जितने भी अपने कमाई पर घमंड करते हैं, ऐसे लोग परमेश्वर की ओर से कदापि नहीं हो सकते। जिन्हें अपने कमाई पर घमंड है कि मैं बहुत पैसा कमाता हूँ। कई लोग अपने पैसे की गर्मी दिखाते हैं, अपने पैसे के चर्बी दिखाते हैं, अपने कार बंगला को दिखाते हैं कि मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, मेरे पास बहुत पैसा है, मेरे पास बैंक बैलेंस है। देखिए, बैंक बैलेंस होना, कार होना, बंगला होना, शोहरत होना कोई गलत नहीं है, परंतु इस पर घमंड करना बहुत गलत है और ये परमेश्वर को कदापि अच्छा नहीं लगता। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि मेरे पास सोने हैं, मेरे पास चांदी है, मेरी पत्नी को तो मैंने बहुत गहने पहनाए हैं। पत्नी को गहने पहनाना कोई गलत नहीं है, लेकिन ये घमंड करना कि मैंने अपने पत्नी को बहुत सारे गहने पहनाए हैं और मेरा पड़ोसी अपने पत्नी को कुछ नहीं पहनाया है, तो ये हमारा घमंड है। और जितने भी ऐसे घमंडी लोग हैं जो अपनी जीविका पर घमंड करते हैं, अपने दौलत पर घमंड करते हैं, अपने शोहरत पर घमंड करते हैं, वे लोग परमेश्वर की ओर से कदापि नहीं हो सकते। चाहे वो पास्टर हो, चाहे वो विश्वासी हो, चाहे वो फिर गैर मसीही क्यों ना हो। बाइबल साफ साफ कहती है कि तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। महान परमेश्वर तो हमारे सोने और चांदी से भी बढ़कर है। महान परमेश्वर तो हीरे और मोती से भी बढ़कर है। महान परमेश्वर तो सर्वोत्तम है, सबसे ऊंचा है। फिर उसके सामने ये सोना चांदी क्या है? और वैसे भी जब हम मरते हैं तो यहाँ से एक रुपया लेकर नहीं जाते। हमारे साथ कोई कार, बंगला, गाड़ी मरने के बाद हमारे साथ नहीं जाता, तो फिर हम किस बात पर घमंड करते हैं? मरने के बाद हमारी सारी शोहरत, हमारे सारे रुतबा यही मिट्टी में दफन हो जाते हैं, तो क्या फ़ायदा ऐसे धन दौलत का? इसलिए हम कभी भी अपने धन दौलत पर घमंड न करें। धन दौलत होना, अच्छा कमाई करना, इसमें कोई गलत बात नहीं है, लेकिन इस पर घमंड करना कि मेरे पास बहुत पैसा है, मैं बहुत पैसे कमाता हूँ, यह कहना बिल्कुल गलत है। और जितने भी लोग ऐसा सोचते हैं वे परमेश्वर के लोग नहीं हैं और नहीं ये बातें परमेश्वर की ओर से हो सकती हैं। इसलिए परमेश्वर के वचन के द्वारा हम अपने आप को परखें कि क्या वास्तव में मेरा जीवन परमेश्वर के योग्य है कि नहीं है। यदि नहीं है तो हम अपने जीवन को परमेश्वर के योग्य बनाने की कोशिश करें, और यदि हमारा जीवन परमेश्वर के योग्य है तो हम परमेश्वर को धन्यवाद दें कि परमेश्वर ने हमें इस योग्य बनाया कि हम उसके वचनों के अनुसार, उसकी इच्छा के अनुसार अपने आप को मसीह के सांचे में ढाल पाते हैं। और बाइबल में लिखा भी है, वह पिता की ओर से नहीं परंतु संसार ही की ओर से है। सत्रह पद में हम पढ़ते हैं, संसार और उसकी अभिलाषाएं दोनों मिटते जाते हैं, पर जो परमेश्वर की इच्छा पर चलता है वह सर्वदा बना रहेगा। हम देखते हैं कि पहले के संसार और अब के संसार में कितना फ़र्क है। पहले जो संसार थे वो मिटते मिटते जा रहा है और अब नए युग का स्थापना हो रहा है, नया नया संसार बन रहा है। हर एक दस साल के पीछे हम पलट कर देखें, बहुत सारा परिवर्तन इस संसार में हुआ है। तो संसार और उसकी अभिलाषाएं दोनों मिटते जाते हैं। आज इस संसार में बड़े-बड़े जो लोग थे, धनवान थे, बड़े पैसे वाले थे, वे सब कहाँ गए? वे सब इस दुनिया को छोड़कर चले गए। और जितने धनवानों ने इस दुनिया को छोड़ा है, वे यहाँ से क्या लेकर गए? कुछ भी लेकर नहीं गए। न किसी ने पैसा लेकर गया, न किसी ने सोना चांदी लेकर गया। कई लोग अंधविश्वासी की तरह होते हैं, जब कोई मरता है तो उसके साथ पैसे को भी दफना देते हैं। अरे भाई, यदि कोई मर रहा है और उसके साथ हम पैसे को, सोने चांदी को उसके साथ दफन कर रहे हैं तो वो तो मिट्टी में ही दबा है, उसको लेकर मरने वाला थोड़ी है साथ में। तो ये हमारी गलत फहमी है, हम अंधविश्वास में न चलें। कोई भी जब इस संसार में मरता है तो एक रुपया भी यहाँ से लेकर नहीं जाता। इसलिए परमेश्वर का वचन कहता है कि संसार और उसकी अभिलाषाएँ दोनों मिटते जाते हैं। अभिलाषाएँ क्या हैं? जवानी की अभिलाषा। इंसान जवानी में यहाँ पर बहुत ऐश करता है, लेकिन मरने के बाद सारी जवानी ख़त्म। तो जितने भी लोग आज अपने जवानी के भी अभिलाषा में दौड़ रहे हैं, वे भी परमेश्वर की ओर से नहीं हैं। एक दिन ये जवानी भी मिट जाएगा एक समय के बाद। पर जो परमेश्वर की इच्छा पर चलता है वह सर्वदा बना रहेगा। परंतु जिन लोगों ने आज परमेश्वर की इच्छा को, परमेश्वर की आज्ञाओं को अपने जीवन में पहला स्थान दिया है, परमेश्वर के प्रेम को, परमेश्वर के पवित्र नाम को अपने जीवन में पहला स्थान दिया है या फिर दे रहे हैं, वे सर्वदा बने रहेंगे, हमेशा बने रहेंगे। इसलिए हम अपने जीवन को परमेश्वर के योग्य बनाने की कोशिश करें, क्योंकि परमेश्वर का वचन ही हमारे पाँव के लिए दीपक और हमारे मार्ग के लिए उजाला है। तो महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करें। आमीन।